सामान्य knowledge की इस क्लास में आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम रेलवे से जुड़ी कुछ इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में पढ़ेंगे, जो हमारे dfccil exam के लिए history of Indian railway के करंट अफेयर से संबंधित है। रेलवे की हिस्ट्री के साथ साथ आज जो कुछ भी उसमें करंट अपडेट हो रहे हैं वो भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए फिर क्लास स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है, रेलवे अब तक देश भर में पच्चीस हज़ार मीट्रिक टन से अधिक मेडिकल ऑक्सीजन डिलीवर कर चुका है। तो जैसा कि आप में हम सभी जानते हैं, इस कोरोना पेंडेमिक में हॉस्पिटल्स में ऑक्सीजन सिलेंडर की भारी मात्रा में कमी हो रही थी, जिसकी वजह से पेशेंट को प्रॉब्लम हो रही थी। इसकी वजह से रेल मंत्रालय ने ऑक्सीजन सिलेंडर की आवाजाही के लिए एक स्पेशल ट्रेन चलाई, जिसका नाम था ऑक्सीजन एक्सप्रेस, जिसकी वजह से पूरे देश भर में पच्चीस हज़ार मीट्रिक टन से अधिक लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन सप्लाई किया गया और, और इन ऑक्सीजन्स को करीब पंद्रह सौ टैंकर्स में भरकर डिलीवर किया गया। तो इससे क्वेश्चंस कुछ ऐसे बनेंगे जैसे कि ऑक्सीजन, मेडिकल ऑक्सीजन डिलीवरी के लिए कौन सी ट्रेन चलाई गई है, तो उस ट्रेन का नाम है ऑक्सीजन एक्सप्रेस। अब तक कितने metric ton oxygen supply, liquid medical oxygen supply कर किए जा चुके हैं, तो आंसर होगा आपका पच्चीस हज़ार मीट्रिक टन। और भारतीय रेलवे ने 22 फरवरी से 35 अनारक्षित मेल और एक्सप्रेस ट्रेन चलाने का निर्णय लिया। Indian Railways to run 35 unreserved mail and express special trains from February 2020। आप लोग जानते हैं कि कोरोना पेंडेमिक की वजह से लॉकडाउन लगाया गया, जिसकी वजह से ट्रेनें चलना बंद हो गई थीं, लेकिन रेलवे मिनिस्टर ने फरवरी 2021 से करीब 35 अनारक्षित ट्रेन और एक्सप्रेस ट्रेन चलाने का निर्णय लिया था, जो एक आम नागरिक के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो और सहूलियतपूर्ण है। इसमें क्वेश्चन कुछ ऐसा बन सकता है कि महामारी के दौरान पहले सेट में कितने आरक्षित ट्रेनों को चलाए जाने की घोषणा की गई थी, तो आपका आंसर होगा 35। नेक्स्ट है, भारतीय रेलवे ने चिनाब पुल के मेहराब को पूरा किया। आपको पता होगा कि चिनाब रिवर पर एक ब्रिज बनाया जा रहा है और इस नदी की वजह से ही इस पुल का नाम चिनाब पुल या फिर चिनाब ब्रिज रखा गया है। इस ब्रिज के लोअर आर्क पर काम चल रहा था, जो 14 मार्च 2021 को कंप्लीट हुआ है। यह ब्रिज चिनाब नदी के ऊपर बनाया जा रहा है और इस ब्रिज की ऊंचाई करीब तीन सौ उनसठ, थ्री फिफ्टी नाइन मीटर है और इस मेहराब का जो केंद्रीय फैलाव है वो करीब चार सौ सड़सठ, फोर सिक्सटी सेवन मीटर है। यह ब्रिज जम्मू और कश्मीर के रियासी ज़िले के बुक्कल और कौरी के बीच बनाया जा रहा है और इस पुल को बनाने का कार्य 2017 को पूरा हो गया था, लेकिन इसके मेहराब का कार्य 2017 से शुरू किया गया था, जो अब 14 मार्च 2021 को कंप्लीट हुआ। इस ब्रिज की कुल लंबाई 1315 मीटर है। इस टॉपिक से तीन चार क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं, जैसे इस ब्रिज को किस नदी पर बनाया जा रहा है, या फिर इसका काम किस वर्ष स्टार्ट हुआ था, या फिर इस ब्रिज की लंबाई कितनी है।
इस पिक्चर को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। इस ब्रिज के किनारों से नदी तल नदी तल से इसकी ऊंचाई करीब 359 मीटर है और इसके सेंटर पॉइंट से आप देखिए जो इसका केंद्रीय फैलाव है, यहाँ से नदी तल से इसकी ऊंचाई करीब 467 मीटर है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय रेल योजना, नेशनल रेल प्लान, जिसे शॉर्ट में एनआरपी कहते हैं। राष्ट्रीय रेल योजना की ज़रूरत क्यों पड़ी तो माल भाड़े, जिसे फ्रेट कहते हैं, में रेलवे की हिस्सेदारी को 45% तक बढ़ाने के लिए यह कदम उठाया गया, जो लॉजिस्टिक के लिए वैल्यू फॉर मनी समाधान प्रदान करने तथा नए बिजनेस को आकर्षित करने के लिए कई बिजनेस डेवलपमेंट यूनिट स्थापित करेगी। जैसा कि रेलवे में ज़्यादातर हिस्सेदारी पैसेंजर ट्रेनों की है, लेकिन डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर बनने से फ्रेट ट्रेनों की भी हिस्सेदारी करीब 45% तक बढ़ जाएगी। बिजनेस डेवलपमेंट यूनिट यह इंडियन रेलवे के सभी जोन में बनाया गया है, जो नए यातायात ट्रैफिक को अपनी ओर आकर्षित करेगा और ट्रैफिक की मौजूदा धारा में रेल की हिस्सेदारी को बढ़ाने के लिए कार्य करेगा। जैसा कि हम जानते हैं कि रेलवे ट्रैक पर सबसे ज़्यादा दौड़ने वाली गाड़ियाँ पैसेंजर ट्रेनें ही होती हैं। ये बीडीयू नए इंडस्ट्रियों से बात करेंगे और और उनके सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में सुविधा प्रदान करेंगे। आप जानते हैं कि फ्रेट ट्रेनों का काम क्या है, सामान को ढोना, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना। तो ये बीडीयू क्या करेंगे कि जितने भी इंडस्ट्री हैं, जिन जैसे कोल माइंस, कंक्रीट, ऐसे जितने भी गुड्स हैं उन सब की सर्विसेज के लिए, उनके सामान को उनके डेस्टिनेशन प्लेस पर पहुंचाने के लिए ये बीडीयू उनसे बात करेंगे, ताकि ट्रेन के ज़रिए ये सारे सामान उनके डेस्टिनेशन प्लेस पर ईज़िली और सेफली पहुंच जाए। तो वीडियो का काम क्या है? तो यह रेलवे और इंडस्ट्री के बीच एक इंटरमीडिएटर की तरह कार्य करेगा, जिससे कि थोक वस्तुओं की आवाजाही में रेलवे की वर्तमान रेल हिस्सेदारी को बढ़ाया जा सके और स्थानीय उद्योगों से नए गैर थोक ट्रैफिक को आकर्षित किया जा सके। नेक्स्ट है international level crossing awareness day. अच्छा, ये जो दिवस है ये कब और किसके द्वारा मनाया गया? तो यह साउथ सेंट्रल रेलवे के द्वारा एससीआर जून 10 2021 को मनाया गया था। इस अवेयरनेस डे का मेन गोल यह था कि लोगों के बीच में जागरूकता पैदा करना। आप लोगों ने देखा होगा कि जब रेलवे फाटक बंद होते हैं, क्योंकि उस समय ट्रेन आ, आने वाली होती है, इसके बावजूद लोग उस रेलवे फाटक के नीचे से क्रॉस करने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से कई हादसे, कई एक्सीडेंट होते हैं। लोगों के बीच इसकी जागरूकता फैलाने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है। इस बार साउथ सेंट्रल रेलवे द्वारा इस दिवस को 10 जून को मनाया गया था। और इस दिवस पर रेलवे अधिकारियों ने रेलवे क्रॉस क्रॉसिंग को हटाने के लिए लिमिट हाइट के सबवे, जिसे L H S, road under bridge जिसे आर यू बी और रोड ओवर ब्रिज जिसे आर ओ बी बनाने का निर्णय लिया है। ये रेलवे जोन जहाँ पर ये रेलवे क्रॉसिंग होगी, वहाँ की सरकारों की मदद से L H S, R O B और आर यू बी का निर्माण लगभग 81 मैंड लेवल क्रॉसिंग को रिमूव करने के लिए किया जाएगा। International level crossing awareness day एक वर्ल्ड वाइड इनिशिएटिव है जो रेलवे क्रॉसिंग सुरक्षा के बारे में जागरूकता पैदा करने का कार्य करता है और इस अभियान की शुरुआत यू आई सी द्वारा चलाया जा रहा है, जो एक विश्वव्यापी रेलवे संगठन है। यह दिवस पहले यूरोप लेवल क्रॉसिंग जागरूकता दिवस की सफलता के बाद से मनाया जा रहा है। नेक्स्ट है cabinet allocate five megahertz spectrum for Indian railways. Cabinet ने भारतीय रेलवे के लिए फाइव मेगाहर्ट्ज़ स्पेक्ट्रम आवंटित किया। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारतीय रेलवे के 700 मेगाहर्ट्ज़ बैंड में 5 मेगाहर्ट्ज़ स्पेक्ट्रम आवंटित किया है, जो कि हाई स्पीड रेडियो संचार को बढ़ावा देने में मदद करेगा। और यूनियन कैबिनेट के द्वारा T C A S train collision avoidance system and A T P automatic train protection system की भी मंजूरी दे दी गई है। यहाँ पर ट्रेन कोलिजन अवॉइडेंस सिस्टम, इसका मतलब होता है कि जो ट्रेन आपस में टकराती हैं, या तो फ्रंट से टकराती हैं या बैक से टकराती हैं या फिर साइड बाय साइड टकराती हैं, तो ऐसे कोलिजन को अवॉइड करने के लिए इस सिस्टम का को मंजूरी दी गई है। अच्छा, यहाँ पर ए टी पी है ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन, तो इस कोलिजन की जो भी पॉसिबिलिटी है उसे ऑटोमेटिकली ही प्रोटेक्ट करेगा। और रेलवे ने अपने रूट पर L T E long term evaluation based mobile train radio communication उपलब्ध कराने की परिकल्पना की है। कोलिजन प्रिवेंशन फीचर्स, टकराव को रोकने की विशेषताएँ। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ट्रेन आपस में या तो फ्रंट से टकरा सकती हैं या तो बैक से या फिर साइड बाय साइड। तो यहाँ पर ये तीनों टाइप में बताए गए हैं। जैसे कि फर्स्ट है prevention of head on collision, next है prevention of rear end collision and last है prevention of side on collision. Long term evaluation, तो यहाँ पर एल टी ई का यूज़ क्या है, तो it will use to provide secure and reliable voice, video and data communication service for operational safety and security application. तो एल टी ई सिस्टम का प्रयोग हम साउंड, वीडियो और डेटा संचार के आदान प्रदान को सेफली और सिक्योरली कम्युनिकेट करने के लिए किया जाएगा।
नेक्स्ट है why were the Goa infra project red flagged, मतलब कि गोवा इंफ्रा प्रोजेक्ट को लाल झंडी क्यों दिखा गई। लाल झंडी मतलब कि अभी काम को होल्ड पर रखना है, कंटिन्यू नहीं करना है। गोवा इंफ्रा प्रोजेक्ट यह गोवा के कुलेम और कर्नाटक में कैसल रॉक के बीच रेलवे लाइन की दोहरी ट्रैकिंग, डबल ट्रैकिंग से संबंधित था, जिसे सेंट्रल एम्पावरमेंट कमेटी द्वारा गोवा में पर्यावरणीय प्रभाव की गंभीर चिंताओं की वजह से रोक दिया गया। कमेटी का कहना है कि railway project will destroy the fragile ecosystem of Western Ghat. पश्चिमी घाट के जितने भी नाजुक पारिस्थितिक तंत्र हैं, इस रेल परियोजना की वजह से वे सब नष्ट हो जाएँगे। National board for wild life committee द्वारा जो भी प्रपोजल पेश किए गए थे उनको एग्जामिन करने के बाद कमेटी ने यह निर्णय लिया कि रेल पटरियों का डबल ट्रैकिंग और राष्ट्रीय राजमार्गों का चार लेन में बनाने से इन परियोजनाओं से दक्षिण गोवा में भगवान महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य और मोलेम राष्ट्रीय उद्यान में कटौती होगी। मतलब कि वे वन्यजीव अभ्यारण्य जितने भी एरिया में फैले हुए हैं उनकी एरिया में कमी होगी। गोवा इंफ्रा प्रोजेक्ट का लक्ष्य था 342 किलोमीटर ट्रैक को डबल ट्रैक करने का, जबकि इसमें दक्षिण पश्चिम रेलवे ने अब तक सिर्फ सात किलोमीटर पूरे किए थे। इसके बाद इस प्रोजेक्ट को रोक दिया गया। नेक्स्ट है parcel management system of Indian Railways to be extended. भारतीय रेलवे की पार्सल प्रबंधन प्रणाली का विस्तार किया जाएगा। The new parcel management system PMS of Indian Railways will will be extended to 523 locations now. कि अब जो भारतीय रेलवे की नई पार्सल प्रबंधन प्रणाली है इसे अब 523 स्थानों तक विस्तारित किया जाएगा। पहले यह व्यवस्था ओनली 84 स्थानों पर ही उपलब्ध थी। The extension of the system will bring following changes. तो उसमें क्या क्या चेंजेस आएँगे इस प्रणाली के विस्तार के बाद? तो पहला है आपका it will include the provision of 120 days advance booking. जैसा कि हमें जब रेलवे में सफ़र करना होता है तो हम ट्रेन की बुकिंग करते हैं, उसी तरह से अगर आपको अपने पार्सल को ट्रांसफ़र करना है एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन पर तो आप इसकी बुकिंग 120 डेज़ के अंदर अंदर कर सकते हैं। नेक्स्ट है the system will show the availability of a parcel space on online e forwarding note module on the website of PMS. जिस तरह की हमें जब आईआरसीटीसी पर अपने लिए टिकट बुक करना होता है तो हम सीट की अवेलेबिलिटी देखते हैं कि सीट अवेलेबल है या नहीं। ठीक उसी प्रकार आपको अगर अपने पार्सल को फॉरवर्ड करना है तो आपको पीएमएस की वेबसाइट पर स्पेस, पार्सल स्पेस की उपलब्धता को देखना होगा और यह आपको स्पेस की अवेलेबिलिटी शो कराएगा।
थर्ड है बुकिंग ऑफ पार्सल और luggage across the parcel office at station with the help of computerised counters. मतलब कि कंप्यूटर की सहायता से इसके काउंटर्स पर आ, का क्या है पार्सल कार्यालय में पार्सल किया सामान की बुकिंग की जाएगी। फोर्थ है automatic capturing of weight by electronic weighting of consignment. Fourth next है पार्सल का वेट इलेक्ट्रॉनिक वेटिंग मशीन द्वारा किया जाएगा। और ला, लास्ट है SMS update to customer at each stage. मतलब कि इसके जितने भी फॉलोइंग स्टेप्स हैं ट्रेन बुकिंग करने से लेकर पार्सल की डेस्टिनेशन प्लेस पर पहुंचने तक जितने भी फॉलोइंग स्टेप्स हैं उनकी स्टेप बाय स्टेप आपको सारी इन्फॉर्मेशन, सॉरी कस्टमर को सारी इन्फॉर्मेशन एसएमएस के थ्रू मिल जाया करेगी। नेक्स्ट है what is mobile train radio communication system. Mobile train radio communication system क्या है? तो यह वेस्टर्न रेलवे जोन द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया एक सिस्टम प्रणाली है जो mobile train radio communication MRTS system है। इस सिस्टम के द्वारा जितनी भी ट्रेन दुर्घटनाएं होती हैं उनको रोकने के लिए यह महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। इस सिस्टम प्रणाली को भारत में पहली बार शुरू किया जा रहा है और यह system call minimum time duration में कनेक्ट हो जाएगा, लगभग 300 मिली सेकेंड में ही। फंक्शन ऑफ MTRC। इस सिस्टम के द्वारा ट्रेन नंबर और कैब नंबर कोड का उपयोग करके ट्रेनों और नियंत्रण कक्ष के बीच एक संचार स्थापित किया जा सकेगा, जिससे कि ट्रैकिंग, मॉनिटरिंग और सहायता करने में मदद करेगी। तो MTRC क्या है? तो it will establish the relation communication between train and control rooms that helps to track tracking, monitoring and aiding. Last है रेवाड़ी मदार फ्रेट कॉरिडोर सेक्शन। तो रेवाड़ी मदार फ्रेट कॉरिडोर खंड क्या है? तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने recently western dedicated freight corridor Rewari Madar section को समर्पित किया है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दुनिया की पहली डबल स्टैक लंबी दूरी की 1.5 किलोमीटर कंटेनर ट्रेन को हरी झंडी दिखाई है। About the Rewari Madar section, it is situated in Haryana and Rajasthan. यह सेक्शन हरियाणा और राजस्थान दोनों में सिचुएटेड है। It runs for two two seven kilometre in Rajasthan. यह हरियाणा से चलते हुए करीब 227 किलोमीटर राजस्थान में है, जो सीकर, जयपुर, अजमेर, नागौर और अलवर जिलों से होकर गुजरती है। अच्छा, रेवाड़ी मदार फ्रेट कॉरिडोर सेक्शन की क्या इम्पोर्टेंस है? तो वर्तमान समय में पैसेंजर ट्रेनों की तुलना में जितनी फ्रेट ट्रेनें हैं उनको प्राथमिकता नहीं दी जाती, लेकिन डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के बनने के बाद लगभग 70% मालगाड़ियों को dfccil द्वारा नेटवर्क में स्थानांतरित कर दिया जाएगा, जिससे कि माल गाड़ियों की जो कंट्रीब्यूशन है इंडियन रेलवे में वो बढ़कर 45% हो जाएगी।
History of Indian railway और dfccil के क्वेश्चंस और इनकी थियरी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching and keep watching.